तो यार ये है एक बहुत ही कमाल का सर्किट जो कि आपकी इलेक्ट्रिसिटी को वायरलेसली ट्रांसफर कर सकता है। तो जैसे ही इस वाली कोयल के पास हम अपनी दूसरी वाली कोयल लेके आते हैं, ये इलेक्ट्रिसिटी को वायरलेसली ट्रांसफर करके हमारी एलईडी को ग्लो करा देता है। तो अगर आपको इस सर्किट को बनाना है तो उसके लिए वीडियो को एंड तक देखना होगा। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। So this video is sponsored by J L C P C B. J L C P C B China की फास्टेस्ट पीसीबी मैन्युफैक्चर कंपनी है, जहां पर आप अपने पीसीबी को बहुत ही चीप रेट में ऑर्डर कर सकते हैं। यहाँ पे आप अपने पीसीबी को डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स में भी ऑर्डर कर सकते हैं। ऑर्डर करना बेहद ही आसान है। सिंपली इनकी वेबसाइट पर जाकर पीसीबी की गर्बर फाइल को अपलोड करना है और उसकी डायमेंशन वगैरह सेट कर लेनी है। कलर को चूज करना एकदम फ्री है। सारी डिटेल फिल होने के बाद चेकआउट करके अपना एड्रेस और पेमेंट डिटेल को देखने के बाद आपका जो पीसीबी था वो आपको 15 टू 16 डेज के अंदर रिसीव हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो पीसीबी है प्रोजेक्ट का वो काफ़ी हाई क्वालिटी का यहाँ पर दिख रहा है। तो यहाँ पर एक ही पीसीबी में मैंने दोनों पीसीबी receiver और ट्रांसमीटर का एक जगह ज्वाइन कर कर ऑर्डर किया था। तो आप भी इसे पैनलाइज करके ऑर्डर कर सकते हैं और बाद में इस तरीके से तोड़ कर इन्हें अलग अलग कर सकते हैं। सबसे पहले हम बनाएंगे ये ट्रांसमीटर जो कि wireless इलेक्ट्रिसिटी को ट्रांसमिट करेगा। तो इसे बनाने के लिए कुछ कॉमन कॉम्पोनेंट की जरूरत पड़ेगी, जैसे एक B D one thirty nine transistor, एक फाइव पॉइंट सिक्स किलो ओम का रेजिस्टेंस, एक वन एन एफ कैपेसिटर, एक हंड्रेड एन एफ कैपेसिटर, एक four point seven N F capacitor, एक थ्री पिन टर्मिनल ब्लॉक, एक टू पिन टर्मिनल ब्लॉक। तो सबसे पहले हम एक एक करके अपने सभी कंपोनेंट्स को अपने पीसीबी पर लगाकर अच्छी तरह से सोल्डर कर देते हैं और उनके एक्सेस वायर को भी कट कर देते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो ट्रांसमीटर वाला सर्किट था वो एकदम रेडी हो चुका है। अब हम इसके लिए कोयल को तैयार करेंगे। तो कोयल तैयार करने के लिए मैंने एक पुराना ट्रांसफार्मर पड़ा हुआ था खराब, वो मैंने ले लिया है। इसके copper wire को मैं यहाँ पर यूज़ करने वाला हूँ। आप कोई भी गेज का copper wire यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर कोयल को राउंड शेप देने के लिए मैं एक स्प्रे कैन के कैप का यूज़ कर रहा हूँ। तो सबसे पहले मैं यहाँ एक सेंटर टैप्ड कोयल बनाऊंगा। तो उसके लिए सबसे पहले फिफ्टीन टर्न्स इसमें दूंगा। उसके बाद वायर को सेंटर टैप के लिए कुछ इस तरीके से मोड़ दूंगा और फिर से 15 टर्न यहाँ पर दे दूंगा। तो ये हमारी 15 0 15 की एक कोयल जो है वो तैयार हो चुकी है। तो अब जो हमारा ट्रांसमीटर सर्किट वाला जो ये थ्री पिन टर्मिनल ब्लॉक था, इसी में हम अपनी कोयल को कनेक्ट कर देंगे। जो हमारे 15 15 वाले टर्मिनल थे वो हम इन दो साइड वाले और जो जीरो वाला था वो बीच वाले के साथ कनेक्ट करके अपने स्क्रू टर्मिनल को काफी अच्छी तरह से हम टाइट कर देते हैं। तो यहाँ पर हमारा ट्रांसमीटर सर्किट तो तैयार है wireless इलेक्ट्रिसिटी के लिए, लेकिन अभी हमें receiver को भी बनाना होगा। तो उसके लिए मैंने एक छोटा सा सर्किट जो है वो बनाया था जो कि काफ़ी अच्छी तरह से wireless इलेक्ट्रिसिटी को रिसीव करेगा। चलिए उसे भी फटाफट बना लेते हैं। और इसमें तो हमने बहुत ही ज़्यादा कॉमन कंपोनेंट का यूज़ किया है, जैसे एक 470 U F twenty five volt capacitor, एक one N four thousand seven diode, एक टेन किलो ओम का रेजिस्टेंस और एक टू पिन टर्मिनल ब्लॉक। चलिए फटाफट से इसको भी लगाकर सोल्डर कर लेते हैं और एक्सेस वायर रिमूव कर देते हैं।
तो यहाँ पर हमारा ट्रांसमीटर सर्किट बन के रेडी हो चुका है। अब इसके लिए भी हमें कोयल बनानी पड़ेगी जो इलेक्ट्रिसिटी को रिसीव करेगी। सेम वही गेज का copper wire मैं यहाँ पर यूज कर रहा हूँ, जो कि मैं बोतल कैप के चारों तरफ राउंड कर लूंगा और यहाँ पर मैं इसके दूंगा थर्टी टर्न्स। कोयल बनकर रेडी है। सिंपल कोयल बनानी है, कोई सेंटर टैप नहीं देना है। इसके दोनों वायर को जो है हम यहाँ पर अपने receiver पीसीबी के जो कोयल वाले मार्क है इनमें लगाकर सोल्डर कर लेते हैं। तो यहाँ पर receiver पीसीबी भी रेडी है, लेकिन अभी इसमें आउटपुट के लिए हमने एक टर्मिनल वोल्ट दे रखा है। तो आपको इस टर्मिनल ब्लॉक के साथ कोई भी एलईडी या कोई भी लोड आप यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं, जो कि आपका थ्री और फाइव वोल्ट तक का होना चाहिए। तो यहाँ पर हमारा receiver वाला सेक्शन पूरी तरीके से रेडी है इलेक्ट्रिसिटी को रिसीव करने के लिए। अब हमें अपने ट्रांसमीटर सर्किट में अपने जो है ट्वेल्व वोल्ट देने होंगे। आप चाहे तो नाइन वोल्ट या फाइव वोल्ट भी इजीली यहाँ पर दे सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा दोनों सर्किट्स का सेट एकदम रेडी है टेस्ट करने के लिए। तो चलिए हम पावर सप्लाई को ऑन करता हूँ। तो यहाँ पर मैंने पावर सप्लाई को ऑन किया और मेरा जो ट्रांसमीटर सर्किट है वो wireless इलेक्ट्रिसिटी को ट्रांसमिट करना स्टार्ट कर दिया है। अब ये जो receiver वाला पार्ट है आप यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे ही मैं अपने ट्रांसमीटर वाले सर्किट के पास इसकी कोयल लाऊंगा, जो मेरी एलईडी है वो ग्लो करना स्टार्ट कर देगी। इसका मतलब हमारा जो सर्किट है भाई वो एकदम फुल प्रूफ तरीके से वर्क कर रहा है। काफी अच्छी तरह से हमारा जो ट्रांसमीटर और receiver है वो वर्क कर रहे हैं। और आप देख सकते हैं थोड़ा दूर रखने पर भी ये wireless इलेक्ट्रिसिटी को ट्रांसमिट कर रहा है। अगर आप इसमें थोड़े ज्यादा वोल्टेजेस देते हैं, बड़ा transistor यूज करते हैं और कोयल के टर्न्स बढ़ा देते हैं तो ये लॉन्ग रेंज तक भी वर्क करेगा। तो फ्रेंड्स ये एक छोटा सा प्रोजेक्ट था जो आप अपने स्कूल के लिए बना सकते हैं, मोबाइल चार्जर वगैरह के लिए बना सकते हैं। तो अगर आपको ये पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि फ्यूचर में ऐसी अमेजिंग वीडियो चैनल पर आपको मिलती रहेंगी। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।